नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities. देखिए, बिहार में इन दिनों सबसे अधिक यदि किसी बात की चर्चा है तो चर्चा है कि RCP Singh को Nitish Kumar फिर से Rajya Sabha में भेजेंगे या नहीं। RCP Singh पटना में है, Nitish Kumar से प्रत्यक्ष मुलाकात नहीं हुई है सिवाय हरेंद्र सिंह के बेटे की शादी के समारोह के। और देखिए, बगैर मुलाकात बात फैसला असंभव है। तो देखिए, सस्पेंस अब भी बरकरार है और लोग जानने के लिए कितने बेताब हैं इस बात से समझिए। मैं कल रात को दिल्ली से पटना आ रहा था। दिल्ली के एयरपोर्ट पर मैं जब क्यू में था बोर्डिंग करने को, और फिर फ्लाइट के भीतर भी जितने बिहार के लोग थे और जो पॉलिटिकल जिन्न वाले लोग हैं, वे इस बात को जानने के लिए बेताब थे कि RCP Singh का क्या हो रहा है, RCP Singh जाएंगे तो क्या होगा, RCP Singh नहीं जाएंगे तो क्या होगा। तो देखिए, यदि आपको हम अपडेट करें और हम 100% हाँ 100% ना, मतलब वे लोग जो कह रहे हैं कि 100% जा रहे हैं और वे लोग जो कह रहे हैं कि 100% नहीं जा रहे हैं, अभी तक की ताजा स्थिति यह है कि RCP Singh को लेकर सस्पेंस बरकरार है। दोनों पक्ष कह रहे हैं कि सफलता उन्हें ही मिलनी है, मतलब जो जाने के पक्षधर हैं और जो न भेजे जाने के पक्षधर हैं। लेकिन एक बड़ा सवाल और कुछ नए नाम सामने आने शुरू हो गए हैं। यदि हम ये मान लें कि RCP Singh नहीं ही जाते हैं, देखिए हम कह रहे हैं ये मान लें कि नहीं ही जाते हैं क्योंकि कई नाम की चर्चा हो रही है, तो फिर कौन लोग हो सकते हैं जो RCP Singh का विकल्प हो सकते हैं? देखिए, हम फिर से स्पष्ट करना चाहते हैं, RCP Singh और Nitish Kumar का रिश्ता ऐसा है जिसे पढ़ना असंभव है। दिखता है कि हाँ रोष है, दिखता है कि आक्रोश है, दिखता है कि नाराजगी है, लेकिन यह नाराजगी कब मिट जाती है, कब खत्म हो जाती है, किसी को पता भी नहीं चलता है। इसलिए Nitish Kumar को ही फैसला करना है। तो देखिए, जिन नामों पर चर्चा चल रही है सियासत के भीतर, मैं तो कल चौका हवाई जहाज के भीतर एक पॉलिटिकल पंडित कह लीजिए या बिहार के मामलों के जानकार समझ लीजिए या भीतर की खबर रखने वाले जानकार भी आप समझ सकते हैं, उन्होंने एक नाम मुझसे बताया कि वनवास खत्म होने जा रहा है। देखिए, हम जो चर्चा कर रहे हैं वह चर्चा इस बात की है कि आगे आने वाले दिनों में JDU के भीतर कुछ महत्वपूर्ण लोगों को महत्वपूर्ण पद दिए जा सकते हैं। इसे आप Rajya Sabha के चुनाव से भी जोड़ सकते हैं और आगे आने वाले बिहार विधान परिषद के चुनाव से भी जोड़ सकते हैं। तो देखिए, चर्चा तो पहले से है कि JDU के संगठन के लोगों को इस बार तवज्जो दी जा रही है। तो आपने देखा कि जब किंग महेंद्र के निधन के बाद जो उपचुनाव हुआ उसमें Anil Hegde को भेजा गया, जो राष्ट्रीय महासचिव हैं और जिन्होंने कभी अपने लिए कुछ नहीं मांगा। Anil Hegde का सम्मान किया Nitish Kumar ने। तो यदि अब RCP Singh नहीं जाते तो और कौन? तो देखिए, बहुत पॉपुलर नेम है Manish Varma का। आपको मालूम है कि ओडिशा कैडर के आईएएस रहे हैं, उन्होंने बीआरएस लिया है, Nalanda कनेक्शन है, Nitish Kumar के साथ आज भी जुड़े हैं। तो Manish Varma की सबसे अधिक चर्चा चल रही है, लेकिन यह संगठन से नहीं है, इस बात का ध्यान रखिएगा। संगठन से जिनके नाम की चर्चा होती है उनका नाम है Afaque Ahmad खान। Afaque Ahmad खान आपको मालूम है दिल्ली में JDU के नेशनल ऑफिस में बैठते हैं और मणिपुर में जो जीत हासिल हुई उसका श्रेय Afaque Ahmad Khan को दिया जाता है। आगे नागालैंड की जिम्मेदारी भी उन्हें दी जा रही है। देखिए, Afaque Ahmad खान के साथ ही इस बात की चर्चा भी है कि यदि Nitish Kumar ने इस बात का फैसला कर लिया कि RCP Singh को नहीं ही भेजेंगे तो कोई और मुसलमान भी हो सकता है। लेकिन एक और नाम चौंकाने वाला जो कल रात मुझे मालूम हुआ, हवाई जहाज के भीतर मालूम हुआ, वह नाम है Nalanda के इंजीनियर सुनील का। आप भी चौंक जाएंगे। देखिए, इंजीनियर सुनील वो नाम जो कभी Nitish Kumar के बहुत करीब हुआ करते थे। 2005 में वे हरनौत से विधायक बने, बाद में JDU के युवा विंग के, मतलब युवा JDU के प्रदेश अध्यक्ष बने। संगठन का उन्हें अनुभव प्राप्त है, लेकिन इधर के कई सालों में वे थोड़े दूर थे। देखिए, जब 2005 के बाद Nitish Kumar का प्रभुत्व बिहार में कायम हुआ, तब कई वर्षों तक Nalanda की राजनीति, या यूं कहें कि Nitish Kumar के बाद Nalanda की राजनीति में कोई दो महत्वपूर्ण चेहरे थे तो वे थे श्रवण कुमार और इंजीनियर सुनील कुमार। देखिए, RCP Singh तब नौकरशाह थे, principal secretary to chief minister थे, मतलब Nitish Kumar के प्रधान सचिव थे, तो वे प्रत्यक्ष राजनीति में नहीं थे। तो ऐसी सूरत में सुनील कुमार, इंजीनियर सुनील कुमार और श्रवण कुमार ही Nalanda को देखा करते थे। लेकिन बाद के दिनों में RCP Singh के साथ ही इंजीनियर सुनील कुमार की अनबन हुई, तीखा विवाद हुआ और उसके बाद वे दूर होते चले गए। Nitish Kumar से प्यार नहीं छूटा, Nitish Kumar के प्रति सम्मान नहीं खत्म हुआ और इंजीनियर सुनील की पहचान भी नहीं मिटी। तो Nalanda में पहचान है, तो इंजीनियर सुनील कुमार के बारे में पिछले 36 घंटे से बहुत तेजी से चर्चा चल रही है कि उनका वनवास खत्म होने वाला है।
तो उनका वनवास कैसे खत्म होता है? Rajya Sabha में खत्म होता है, बिहार विधान परिषद में खत्म होता है या कहीं और खत्म होता है, यह देखे जाने की बात होगी। खबर यह भी है कि पिछले दिनों में कुछ माह पहले राजा मतलब Nitish Kumar इंजीनियर सुनील कुमार के Nalanda मतलब बिहार शरीफ वाले घर पर भी गए थे। दोनों के बीच जो दूरियां हैं वह खत्म हो चुकी है और इंजीनियर सुनील कुमार का वनवास खत्म होता है तो Nalanda की राजनीति में एक नया नाम, जो पुराना नाम रहा है, वह फिर से सक्रिय होगा। ठीक इसी प्रकार से देखिए रविंद्र सिंह का नाम चल रहा है, संगठन से जुड़े हुए लोग हैं, बिहार प्रदेश जनता दल यूनाइटेड के कार्यालय को संभालते हैं। तो इन नामों की चर्चा और RCP Singh परेशान तो होंगे क्योंकि अब तक उन्हें ग्रीन सिग्नल नहीं मिला है। आपको पता है पिछले दिनों RCP Singh की उम्मीदवारी को लेकर उम्मीदवार सिर्फ एक होना है क्योंकि JDU के खाते में सिर्फ एक सीट जा रही है। मंत्रियों की बैठक बुलाई Nitish Kumar ने, विधायकों की बैठक बुलाई और सभी की बातें सुनी, फिर Nitish Kumar को अधिकृत कर दिया गया फैसले के लिए कि आप जिन्हें उम्मीदवार कहेंगे वही उम्मीदवार होगा। देखिए, ऐसी बैठकें पहले नहीं हुआ करती थी। Anil Hegde का आपने देखा ही किस तरीके से चयन हुआ। Nitish Kumar ने कह दिया, ललन सिंह ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दी। पहले भी जब 2018 में 2020 में आपने देखा होगा कि इस तरह की बड़ी बैठकों का आयोजन नहीं किया जाता था, जो Nitish Kumar कह देते थे वही हो जाता था। लेकिन इस बार स्थितियां और परिस्थितियां इस तरीके से भिन्न है RCP Singh को लेकर। RCP Singh का होगा क्या? RCP Singh अब पटना में ही है और यदि RCP Singh JDU से नहीं भेजे जाते, हालांकि उनके समर्थक कह रहे हैं कि 100% जाएंगे और उनके विरोधी कह रहे हैं कि 100% नहीं जाएंगे, तो RCP Singh क्या करेंगे? केंद्रीय मंत्रिपरिषद में बने रहेंगे? केंद्रीय मंत्रिपरिषद में किन परिस्थितियों में बने रहेंगे और इसका संदेशा क्या जाएगा? तो ये तमाम सवाल हैं और इन परिस्थितियों से गुजरते हुए आपको पता है Nitish Kumar इन दिनों अपने दल के मतलब जनता दल यूनाइटेड के पुराने कार्यकर्ताओं से मिल रहे हैं, सीधा संवाद कर रहे हैं। आज भी उन्होंने पटना के प्रदेश JDU कार्यालय में कार्यकर्ताओं के साथ, नेताओं के साथ संवाद किया है। जो कार्यकर्ता नेता Nitish Kumar से मिलने की इच्छा जाहिर करते हैं उन्हें हफ्ते में एक दिन मुलाकात का अवसर दिया जा रहा है। तो Nitish Kumar ने प्रत्यक्ष संवाद बढ़ाया है। और ललन सिंह, आपको पता है पार्टी के नेशनल प्रेसिडेंट हैं। ललन सिंह और RCP Singh के बीच क्या रिश्ता है, यह बात भी समझने की है, यह बात भी जग जाहिर है कि जब RCP Singh केंद्रीय मंत्री बने, ललन सिंह नेशनल प्रेसिडेंट बने, तो फिर RCP Singh के जो लोग थे संगठन के भीतर, पार्टी के भीतर, वे कैसे किनारे हुए और रिश्ता कहां कहां बिगड़ा, कहां कहां बना, कौन नए लोग आए, किस तरीके से पार्टी को सक्रिय करने की कोशिश की गई, ये ललन सिंह के लोग मानते हैं। दूसरे तरफ के लोग मानते हैं कि पार्टी और नीचे गई। लोग यह भी कहते हैं कि जब RCP Singh नेशनल प्रेसिडेंट थे, उनके बाद जब ललन सिंह ने संभाला तो पार्टी के पास खर्चे के लिए कोई पैसा ही नहीं था। फिर धन संग्रह का काम शुरू हुआ और 100 करोड़ रुपए की राशि इकट्ठा की गई ताकि पार्टी अपने पैरों पर खड़ा हो सके। खैर, ये तमाम चीजें हैं और RCP Singh को लेकर अब तक सस्पेंस बरकरार है। ध्यान रखिएगा, फिर से हम कह रहे हैं, मैं उन लोगों में नहीं हूं जो ये कह रहे हैं कि RCP Singh का जाना 100% सच है और कुछ लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं RCP Singh का नहीं जाना 100% सच है। फैसला सिर्फ और सिर्फ Nitish Kumar लेते हैं और वे चौंकाने वाला फैसला लेते हैं। इसलिए इस खबर पर, चूंकि बिहार के लोग लगातार जानना चाहते हैं, हम बने रहेंगे। आप देखते रहिए Live Cities को। यदि अब तक आपने हमारे YouTube channel live cities को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लीजिएगा और यदि इस वीडियो को Facebook पेज के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिएगा, Twitter पर भी हमें फॉलो कीजिए। धन्यवाद।